हे गाईज दिस इस मोहित कुमार कश्योबर आप सभी का वेलकम है गुरू कुलहाब योटूब चैनल पर तो स्टुडेंट्स रर्वी एंडी पीसी और गुरूबडी एक्जाम को लेकर एक बहुत बड़ी ख़बर आई है एक लेटेस्ट अपडेट आई है जो मैं आपके साथ शेर करना चाहरा हूँ इस वीडियो के जर्ये तो कल जैसे कि 25 सेप्टेंबर था मिटिंग थी और आरवी ओफिशियल्स की एक्जाम कंड़क्ट कौन कराएगा TCS कराएगा या कोई और अधर कंपनी को इसका टेंडर दिया जाएगा तो ये मिटिंग हुई है अब इस एक्जाम में कितना समय बाकी है कितने दिन अभी लग सकते हैं कितने महीने लग सकते हैं तो ये सवाब से बड़ा सवाल बनता है, कि क्या एक्जाम नोवंबर में होगा, या फिर दिसम्बर में एक्जाम होगा, या फिर उसके बाद भी एक्जाम होने की समभावना बन रही है, तो बिल्कुल इस वीडियो के अंदर मैं सारी चीज़े आपकी किलियर करने वाला हूँ क्योंकि कल 25 सेप्टेंबर में RRB ओफिशल की मीटिंग हुई है इस चीज़ को लेकर कि किसको ये टेंडर दिया जाए तो बिल्कुल इस वीडियो को लास्ट तक देखे एक एक बात को समझे तो यहाँ पर हम RRB, NTPC की डेट को लेकर और रूपडी डेट को लेकर लगातार इंतजार कर रहे है तो यहाँ पर हम हैं वेबसाइट पर NDPV इंडिया की वेबसाइट पर ओफिशल वेबसाइट है NDPV इंडिया की तो वहीं से हमें जानकारी मिली है कोई कल 25 सेप्टमबर थी तो कुछ ना कुछ तो अनाउंसमेंट हो नहीं था तो बिल्कुल हम भी इसमें लगातार स्टीज में थे कि जल्दी से कोई ना कोई जानकारी हमें मिल पाए तो यहाँ पर साफ तोर पर लिखा गया है आप देख सकते कि RRB NDPC परक्षा की तारिक अभी तैन नहीं हुई है तो फिलाल की जो बात की जाए 25 सेप्टेंबर और 10 बच के 5 मिनट यान की रात की न्यूज है और 10 बच के 5 मिनट अभी तक कोई भी यहाँ पर यह बात तैन नहीं की गई है कि एक्जाम कब होगा तो यहाँ पर अब हम आगे चलते हैं और यहाँ पर मैं आपको सारी डिटेल बता देता हूँ देखे जो एक्जाम को लेकर जो NDPC Admit Card सर्च कर रहे हैं हाला कि अभी तक परिक्षा की तारिक ही नहीं आई है ऐसा बच्चा सोच रहे हैं कि Admit Card आने का वाले हैं Admit Card कब से आने वाले हैं लेकिन Admit Card आने का कोई सवाल ही नहीं उठता क्योंकि Railway के Notification के मताबिक परिक्षा जून से सितंबर के बीच आयोजित होनी थी लेकिन Railway के वरिष्ट अधिकारी से बात की है NDPTV ने तो उन्होंने बताया है कि Railway भरती परिक्षा आयोजित करने के लिए जल्द ही एक Agency निउक्त करने वाला है तो कल इसको लेकर एक Meeting भी हुई है तो इसमें बोला गया है कि परिक्षा कराने के लिए Agency मिलने के बाद भरती परिक्षा आयोजित की जाएंगी इसके लिए एक ओपर टेंडर निकाला जाएगा जिसके लिए कल Meeting हुई है अधिकारी ने Agency निउक्त करने की प्रिक्रिया में एक से दो महिने का समय लगने के सवाल पर भी हामी भरी तो बहुत ज़रूरी पाइंट की एक से दो महिने का समय यहाँ पर लग सकता है इसका मतलब यह है कि October आपको चला जाता है October में आपका एक्जाम नहीं होगा अब सवाल यह बनता है कि एक महिना तो चला गया अब दूसरा महिना तो निक्त करने यहाँ पर बात की जारी कि Agency क जाती है तो वो कितना समय लेती है आपके एक्जाम को पंड़क्ट कराने में क्या वो नॉमबर के नॉमबर में एक्जाम करा पाएगी या दिसमबर में एक्जाम करा पाएगी और अगर उसमें भी समय लग जाता है यहाँ पर दो महिने भी बोला है यानि कि अगर नॉमबर की बजाय दिसंबर में जाकर एजनसी निक्त होती है तो एक्जाम आपका 2020 तक भी जा सकता है इसमें कोई गलत बात नहीं होगी कि हम अगर ये कहें कि आपका इसमें 2020 तक कभी डिले हो सकता है ठीक है इसमें साफ तोर पर दिया गया है जानकर यहाँ पर दी गई है कि पेपर लिग को लेकर यहाँ पर हाल ही में जुने अज इन परिक्षा का पेपर लिग होने के बाद रेल्वे ने यह फैसला लिया पूरे भारत में 15 भासाओं में कंप्यूटर बेस्ट परिक्षा आउजित कर Ente इनमें हिंदी, अंग्रेजी, असमिया, बंगाली, गुजराती, कन्नर, कॉंकडी, मराथी, मनिपुरी, मलियानम, उडिसा, पंजाबी, तमिल, ते लोगो और उर्दु भाषा सामिल है तो पंद्रा, पंद्रा लाइग्वेज में ये आपका पेपर होना तै है, ठीक है, तो इसके लिए ही कल टेंडर हुआ है, अब टेंडर में किसका चुनाव किया जाएगा, उसके लिए बोला ही है, साफत और पर वरिश अदिकारे ने कि एक से दो महिने का समय लग जाएगा, और अगर एक से दो महिने का समय लगता है, तो सीधी सी बात है कि आपका एक्जाम अगर एक महिने का समय लगता है, तो दो महिने डिले होगा, कम से कम, और अगर दो महिने का समय लग जाता है, तो कम से कम तीन महिने का डिले होना है, तो आप ये मान कर चलें कि एक्जाम तो मैं चाहता था कि आप तक जल्दी से शेयर करूँ क्योंकि बच्चे पूछ रहे थे कि सर अब एक्जाम कब होगा, कितने दिन बाद होगा, तो बिलकुर मैंने मुनासिब समझा कि आपको वीडियो के जरिये जानकारी पर वाइड करा दी जाए, रेलवे की तरफ से कोई भ मैं आपके लिए शेयर जरूर करूँगा, अभी तक के लिए इतना ही धन्यवाद